हेलो फ्रेंज वेलकम टू पंडोली स्टडी तो दोस्तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ हिंदी में निभंद हमारा मद्य प्रदेश हमारा मद्य प्रदेश हम सभी दोस्तो मद्य प्रदेश के रहने वाले हैं मद्य प्रदेश के रहवासी है और हम सभी आज मैं आप सभी के साथ हमारे मद्य प्रदेश पर एक हिंदी में छोटा सा निबन दे कर आई हूँ इसमें मैं आपको मद्य प्रदेश की कुछ विशेशताय बताऊंगी मद्य प्रदेश में रहने वाले लोगों की कुछ विशेशताय बताऊंगी और हमारे मद्यप्रदेश की क्या प्रमुकताय है वो मैं आज अब सभी के साथ शेयर करूँगी जो भी लोग चैनल पर नए आए हैं वो सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन को प्रेस कर दीजे दोस्तो और जो लोग चैनल को और रेड़ी सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लोग इस वीडियो के लिंक को सारे दोस्तो और सारे रिलेटिव में शेयर कर दीजे ताकि सभी लोग इस प्यारे से निबंद का लुप तुटा सके चलिए शुरू करते हैं निबंद और हमारा मध्य प्रदेश सो दोस्तो भारत में 29 राज्य केंद्र है मध्य प्रदेश देश के मध्य में इस्तित होने की वज़े से इस देश को रिदे प्रवेश भी कहा जाता है दोस्तो भारत में 29 राज्य है और मद्य प्रदेश हमारे भारत के मद्य में इस्तित होने के वज़े से इसे हम रिदे प्रवेश भी कहते हैं मद्य प्रदेश हमारे भारत के 29 राज्यों में से एक राज्य है दोस्तो मध्य जवाहर नाल नहरू जी द्वारा मध्य प्रदेश को यहाँ नाम दिया गया था मध्य प्रदेश को बिरिटिश काल में Central Services और बरार के नाम से भी जाना जाता था जब बिरिटिश काल था यानि कि जब हमारा देश अंग्रेज जो द्वारा कैद में था तब हमारे देश मध्यप्रदेश को Central, Services और बरार के नाम से जाना जाता था पहले मध्यप्रदेश को तीन स्टेट यानि A, B, C में बाटा गया था चतिसगर और बुंदेल खल को पार्ट A बनाया गया था पस्ट्री में रियासतों को मिला कर पार्ट B बना था और उत्तर की रियासत मतलब की भुपाल पार्ट C बना था पहले मध्यप्रदेश को तीन स्टेट में बाटा गया था दोस्तों A, B और C जो उत्तर बुंदेल खल था उसे बनाया था पार्ट 1 36 गड़ को मतलब 36 गड़ और बुंदेल खर्ण को पार्ट A बनाया गया था वश्री मंगाल की रियासतों को मिलाकर पार्ट B बना था और उत्तर की जो रियासते हैं और भुपाल है उसे मिलाकर पार्ट C बना था फजल अली की अध्यक्षिता में वापस चर्चा पर मत्य प्रदेश की एक नवंबर 1956 में नए मत्य प्रदेश की स्थापना की गई पहले मद्य प्रदेश में कुल 47 जिले थे अब मद्य प्रदेश प्राशाशनिक और तौर पर 10 संभागों और 50 जिलों में पटा हुआ अपना राज्य है एक नवंबर 1956 के पहले मद्य प्रदेश में 47 जिले थे अब जब एक नवंबर 1956 के बाद से 10 संभाग है और 50 जिले में अपने मद्य प्रदेश को बाटा गया है 2000 नवंबर में मद्य प्रदेश का एक हिस्सा 36 गड़ राज्य की इस्थापना की गई 2000 नवंबर में मतलब सन 2000 नवंबर में मद्य प्रदेश के एक हिस्से अलग कर दिया गया जिसका राज्य 36 गड़ राज्य अलग हो गया मद्रप्रदेश की सीमा 5 राज्यों को चूती है उतरप्रदेश, 36 गड़, गुजरात, राजिस्थान और महराश्र मतलब हमारे मद्रप्रदेश के 4 और पुटल 5 राज्य है दोस्तो पहला है उत्तर प्रदेश, दूसरा है चत्तिस गड़, गुजरात और चौथा है राजिस्थान और पाचवा है महाराश्र इन सारों पाचों राज्यों को हमारे मध्य प्रदेश की सीवा जुड़ी हुई है सन 2000 तक तो 36 गड़ राज्य मध्य प्रदेश में से जुड़ा हुआ था लेकिन 2000 के बाद नवंबर 2000 के बाद यहां अलग हो गया यहां बहुत सारी चोटी मोटी नदिया भी बहती है जैसे कि सोहन नदी, बेतवा नदी, शिप्रा नदी, वैन गंगा, नर्मदा, इत्यादी नदिया प्रमुक है मध्य प्रदेश में उसतन 112 सेंटिमीटर वर्षा होती है मद्यप्रदेश में बहुत साइच चोटी मोटी नदिया भेती है जैसे कि सोहन नदी, बेतवा नदी, शिप्रा नदी, वेन कंगा, नर्मादा, इत्यादी मतलब मद्यप्रदेश में 112 सेंटी मिटर की वर्षा होती है मतलब मद्यप्रदेश में माउंसूनी जलवाईू पाई जाती है दोस्तों यहां काली मिट्टी, पीली लाल मिट्टी, जलोड मिट्टी, मिशृत मिट्टी और कछारी मिट्टी पाई जाती है मिट्टियां हमारे भारदेश में बहुत अलग-अलग तरह की पाई जाती है और जिसरे की मध्यप्रदेश में मोसली काली मिट्टी होती है पीली लाल मिट्टी होती है, जलोड मिट्टी होती है, मिश्रित मिट्टी होती है, कछारी मिट्टी होती है इस तरीके की मिट्टिया हमारे मद्ध प्रदेश में पाई जाती है और जलवायू मांसुली पाई जाती है मद्ध प्रदेश में बहुत अलग अलग जाती जनजाती के लोग पाई जाते हैं जैसे कि गोंड, मारिया, सहारिया, पनीका, कोरकू, गुजराती, मारवारी, इत्यादी जातिया प्रमुख है मदर प्रदिश में बहुत सारी अलग-अलग जाती और जनजाती के लोग पाए जाते हैं दोस्तों उसमें से कुछ प्रमुक जातिया है गोंड, मारिया, सहारिया, पनिका, कोरकू, गुजराती, मारवारी, इत्यादी यहां अलग-अलग लोक नित्य और संगीत जैसे की स्वांग, काठी, कर्मा, नित्य प्रचलित है वहीं गणगौर, रे, गीत, दर्द, दर्या, दर्या, आलह, नाच, इत्यादी लोक गीत भी पाय जाते है बहुत सारी लोक नित्य है हमारे माद्य प्रदेश में जो प्रचलित है दुनिया भर में जिसमें की कुछ है स्वांग, काठी, कर्मा, नित्य और बहां कुछ लोक गीत है जैसे की गणगौर, रे, दर्द, दर्या, आलह, नाच, इत्यादी यह सभी लोक गीत है माद्य प्रदेश के प्रमुक संस्कृतिक समारों में कालिदास तांसें समारों, नित्य में मालवा, निमार, सप्रुद, सूप्रद, आदी समारों है देश द्वारा दिये जाने वाले प्रमुख पुरुसकारों में कालिदा सम्मान, तुलसी सम्मान, शरत जोशी, इकबाल, कबीर, लता मंगेशकर, वगेरा सम्मान शामिल किये जाते है पतलब अगर हमारे मध्यप्रदेश में कुछ पुरुसकार अगर किसी को देना है तो अगर सिफ मध्यप्रदेश सरकार उस पुरुसकार को देती है तो उन में से कुछ पुरुसकारों के नाम क्या है कालिदा सम्मान, तुलसी सम्मान, शरत जोशी, इकबाल, कबीर, लता मंगेशकर वगेरा सम्मान इत्यादी सामिल है मद्यप्रदेश में कानहा किसली राष्ट्री आरभ्यान पेंच उध्यान इस्थित है परवतों में सत्पूरा, पच्मडी, बरबस सभी को अपनी और आकरशित करते है मद्यप्रदेश में कानहा किसली राष्ट्री उध्यान है आरभ्यान पेंच राध्य उध्यान है परवतों में सत्पूरा की परवत, पच्मडी जो परवत है, बहुत प्रसिद है, मारा पच्मडी, बरबस परवत, यह सभी को अपनी और बहुत ज़ादा आकरशित करते है यहाँ पर ट्यूरिस्ट विजिट होते है, बहुत ज़ादा लोग बहार दुनिया से और पुरेदेश भर से भी और बहार दुनिया भर से भी हमारे मध्यप्रदेश इन सभी को देखने आते है गौालियर, इंदोर और मार्वा मांडव के स्थित केले और महल अपनी एक अलग ही आतिहासिक कता सुनाते है हमारे मध्यप्रदेश में गौालियर है, इंदोर है, मार्वा मांडव है, इसमें बहुत सारे किले प्रस्थीत है मतलब जो पुराने राजा महरा जाओ दौारा बनाए गए घर किले है वो बहुत ही जादा एतिहासिक है और बहुत ही जादा प्रसिद्ध है और यहाँ सबी अपनी एतिहासिक गथाए सुनाते हैं अमर कंटक से लेकर जवलबूर तक नर्मदा के अद्बूत प्रताप अत्यंत मनोहरी लगते हैं यहाँ अलग-अलग मंदिर भी अपनी एक ये अलग ही कथा सुनाते हैं जैसे की अंकलेशवर, महाकलेशवर, शारदा मंदिर, बहुत तीर्थ, सब किले और महल अपनी अलग ही एतिहासिक कथा सुनाते हैं मत्यप्रदेश में बहुत सारे मंदिर भी इस्थित है जिन में से कुछ प्रमुख है अंकलेशवर, महाकलेशवर, शारदा मंदिर, बहुत तीर्थ, यह सबी किले और महल अपनी अलग-अलग की यतियासी कताई सुनाते हैं मत्यप्रदेश एक ऐसा विवित्ता में एकता वाला प्रदेश है जहां लोग अलग-अलग राज्य, अलग-अलग बोली, अलग-अलग पहनावे के शामिल है मद्यप्रदेश के एक एशा प्रदेश है हमारे भारत देश का जो एकदम मध्य में है इसलिए ये बहुत एहम है और दूसरा ये है कि यहाँ बहुत सारे अलग-अलग राज्य से अलग-अलग बोली की बोलने वाले अलग-अलग पहनावा पहनने वाले सभी प्रकार की लोग रहते हैं मद्यप्रदेश सुराथ से ही बहुत ही विकाशील रहा है और निरंतर एक ही हरे छेत्र में आगे बढ़ रहा है एक नहीं हर एक छेत्र में हमारा मद्यप्रदेश आगे बढ़ता जा रहा है हमारे देश को मतलब हमारे देश में अगर आपको एकता में विवितता कहीं देखनी है तो आप आए हमारे मद्यप्रदेश वहाँ आपको ये जरूर देखने को मिलेगा मद्यप्रदेश आज भी देश में अपना वर्चा सुषिद्ध कर रहा है सवच्चिता में भी अब सब से आगे है मतलब हमारा मद्ध्य प्रदेश स्वच्छता में भी सबसे आगे है सबसे cleanest city of India कौन सी है इंदॉर इसलिए योकी मद्ध्य प्रदेश में स्थित है हमारा मद्ध्य प्रदेश खाने के साथ प्रतिष्टा और मान सम्मान में भी है और यहां रहने वाले लोगों में एकता की और अखंड़ता में भी आगे है हमारे मद्ध्य प्रदेश में खाने प्रदेश में धीने से के लिए भी एक से बढ़कर एक प्रतिश्ठान भी दिये चाते है कोई बहमान आता है तो उसे मान सम्मान दिया जाता है और यहां जो लोग रहते हैं उसमें भी एकता बहुत जादा एकता पाई जाती है एक बार जरूर बढ़ारी है हमारे मध्यप्रदेश में मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप सभी एक बार जरूर आईए मध्यप्रदेश को धूंड़िए देखिए उसमें घूमिएं और बहुत ज़्यादा इंजोई कीजिए और हमें मौका दीजिए ताकि हम आपकी महमान नवाजी कर सके और जो मैं आज आप सभी के साथ इस एशे में शेयर कर रही हूँ वो आप सभी रियल में देख सके तो दोस्तो इसी के साथ यह लक्षर यहां पर खतम होता है जो लोग पंडोले स्टीज के चैनल पर नए आए हैं पर सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे चैनल को और बैल आइकन को प्रेस कर दीजे ताकि वीडियो जब भी नए वाले अप्लोड हो जो कि वीडियो खियो स्विके नोटिफिकेशन आपको सभी को मिल जाए थैकक्य। वरी मच पर वच्छिक्ष्ट्ष्ट्वीड दोस्तो दो लाइक थीच्वीड फिडियो प्रावाज प्रावाजिया में प्रावाज बेस्ट इस प्रावाज कर दो प्रावाज का था रहा झाल